नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 9 जनवरी के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स जो है वो रहने वाले हैं। तो एचपीयू ने एक और कुछ एक रिजल्ट जो है वो जारी करे हैं, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU Pending UG के जो री इवेल्यूशन रिजल्ट्स हैं उनके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। साथ में ही एचपीयू के जो यूजी के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के री अपीयर के रिजल्ट्स हैं उनके बारे में भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ एचपीयू के जो यूजी और बीएड के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं वो कहां से भरें, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ एचपीयू ने जो यूजी के 1990 ऑनवर्ड स्टूडेंट्स को स्पेशल चांस दिया है और यहाँ पे कुछ एक ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके ऑफलाइन फॉर्म जो है वो फिल होते हैं। तो अब ये जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट हैं ये अपने फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करके जो है वो फिल करें, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के रिगार्डिंग भी कुछ एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए हुए हैं, तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे एचपीयू रिजल्ट की बात करें तो एचपीयू ने जो है वो कल B A M S fourth year का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। ये एग्ज़ाम जो है वो सितंबर में यहाँ पे हुए थे और अब इनका जो रिजल्ट है वो जारी हो गया है। तो जो भी B A M S fourth year के स्टूडेंट है वो एच पी यू रिजल्ट वाली वेबसाइट पे जाके जो है वो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ वो अपनी आईडी और पासवर्ड के थ्रू भी लॉगिन करके अपना रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि एचपीयू के जो री इवैल्यूएशन के रिजल्ट अभी पेंडिंग चले हुए हैं यूजी के, वो कब तक जारी होंगे, तो ये सभी रिजल्ट जो है वो जनवरी लास्ट तक जो है वो जारी हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने की जो लास्ट डेट है वो पंद्रह फरवरी रखी गई है। तो उससे पहले पहले जो री इवैल्यूएशन के रिजल्ट है वो जारी हो जाएंगे और जो मैक्सिमम चांसेस हैं वो जनवरी लास्ट में यहाँ पर जारी होने के हैं। इसी के साथ अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि एचपीयू के जो यूजी के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के B A, B S C, B com और शास्त्री के रिजल्ट हैं री अपीयर वाले, वो कब तक जारी होंगे, तो जो भी री अपीयर के रिजल्ट हैं वो भी यहाँ पे जनवरी लास्ट और फरवरी स्टार्टिंग में जो है वो जारी हो जाएंगे। क्योंकि सेम बात यहाँ भी आ गई कि जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उनको फिल करने के लिए जो इन्होंने लास्ट डेट रखी गई है वो वहाँ पे पंद्रह फरवरी रखी गई है। तो पंद्रह फरवरी से पहले पहले जो भी री अपीयर के रिजल्ट थे वो यहाँ पे जारी हो जाएंगे। बाकी जैसे ही किसी का रिजल्ट जारी होगा मैं आप लोगों को जो है वो यहाँ पे बाय वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि एचपीयू के जो यूजी बीएड के एग्जामिनेशन फॉर्म निकले हुए हैं वो स्टूडेंट कहाँ से अपने एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे फिल करें, तो उसके लिए जो है वो उन्होंने अपने ब्राउज़र पे N exam H P U Shimla dot in type करना है और उसको सर्च कर लेना है। तो जैसे ही वो इसको टाइप करेंगे और सर्च करेंगे उनके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो उन्होंने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और उनको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म, तो उन्होंने इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे वो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और रेगुलर जनवरी बैच वाले इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद उन्होंने फ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे वो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उनके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि BEd third, BEd first semester के जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो यहाँ पे जारी हो गए हैं। इनको फिल करने की जो लास्ट डेट है वो यहाँ पे पाँच फरवरी रखी गई है। इसी के साथ बी ए के जो थर्ड ईयर के रेगुलर और इकाडियोल वाले स्टूडेंट है, इसी के साथ सेकंड के, फर्स्ट के, इन सभी के जो आप लोग देख सकते हो कि बी कॉम है, बी कॉम के बाद यहाँ पे जो है वो बी एस सी है, तो सभी के एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ से जो है वो यहाँ आप सभी के एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो फिल होंगे। अब नेक्स्ट अपडेट की बात करें कि जो यहाँ पे 1990 ऑनवर्ड स्टूडेंट हैं यूजी के, जिनको स्पेशल चांस मिला हुआ है और उनके जो है वो वहाँ पे ऑफलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होते थे, तो उनके जो अभी इम्प्रूवमेंट वाले या जो जिन्होंने अपनी डिग्री कंप्लीट करनी है उनके एग्जामिनेशन फॉर्म कहाँ से फिल होंगे, तो उसके लिए उन्होंने जो है वो गूगल पे जाके वहाँ पे एच पी यू डाउनलोड जो है वो सर्च कर लेनी है। तो जैसे ही एच पी डाउनलोड करके वो सर्च करेंगे, उनके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे वेबसाइट का सबसे पहले ऑप्शन आएगा, तो उन्होंने डाउनलोड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही वो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उनको यहाँ पे जो है जो उनके फॉर्म हैं वो यहाँ पे मिल जाएंगे ऑफलाइन। तो यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन भी है, तो उन्होंने यहाँ पे एग्जामिनेशन रिलेटेड फॉर्म सर्च कर लेना है। तो जैसे ही ये सर्च करेंगे उनके पास एक ऐसा यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एग्जामिनेशन फॉर्म है। तो अब यहाँ पे कौन सा एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होगा, तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा B A, B S C, B com second और थर्ड ईयर एग्जामिनेशन फॉर्म। तो ये एग्जामिनेशन फॉर्म डाउनलोड करके उन्होंने फिल कर देना है और इस फॉर्म को जैसे वो डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे फीस जैसे कम आएगी, लेकिन जो फीस है वो दस हज़ार रुपये ही रहेगी। जो फीस वाला ऊपर उन्होंने फीस वगैरह दी होगी उसको इग्नोर करना है और बाकी एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो यहाँ से फिल होगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी से संबंधित रहने वाले हैं। तो यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने भी कुछ एक जो नोटिफिकेशन है वो जारी करे हैं। तो यहाँ पे एसपीयू ने बीए, बीएससी, बीकॉम की जो सप्लीमेंट्री की डेट शीट है वो जारी कर दी है। इसी के साथ बायोटेक्नोलॉजी, शास्त्री पार्क, शास्त्री योगा स्टडीज़ की भी जो डेट शीट है वो यहाँ पे जारी हो गई है। इसी के साथ जो सप्लीमेंट्री के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं वो यहाँ पे दस तक फिल होंगे। तो जल्दी से अपने सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लें जिन्होंने फिल नहीं करे हैं। तो दोस्तों ये तुम्हारे आज के कुछ एक अपडेट्स। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई डाउट है, आपकी कोई क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे ही आप लोग मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पे मुझे एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट या क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। दोस्तों ये हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।